सोफिया कॉलेज की छात्रों ने परियावरण को बचाने के लिए दिया संदेश पॉलेजिन को ना इस्तमाल करने की करी अपील कॉलेज से कलेक्टी तक निकाली दे लिए और यह बताए कि पॉले थिन हमारे पर्यावराण के लिए कितनी हानिकारक है और लोगों से कपड़े की थेले अस्तमाल करने के अपील की तो आज हम सबने यह अवेनेस विलाने की कोशिश की है आपका नाम क्या है? क्रती शर्मा, मैं सोफिय कॉलेज की स्टूडेंट है हमने कॉलेज के अंदर हम सब लोगों ने मिलके बहुत सारे प्रण लिये हैं के हम लोग एक साथ गाड़ियों पे आएंगे, कार पूलिंग, स्कूटी पूलिंग करेंगे हम लोग उने प्लान्टेशन की बहुत अयारी किये हम लोग गाड के लिए पेपर बुकमार्स बना रहे हैं किया, वो सोफिया कॉलिज से कलेक्टरेट मैरतिन में आई वहाँ पर उन्होंने आकर एक नुकट नाटक प्रदशन किया जहां पर उन्होंने बताया कि प्लास्टिक्स को बैंग किया जाए पदुशन ना किया जाए और इस दिवाली एक हरी दिवाली के तियोहर मनाया जाए जहां पर पदुशन रोपने का संदेश उन्होंने लोगों को दिया कल हमारे कॉलिज में पेपर बैंग मेकिंग कॉम्पेटिशन गुआ था आज बच्चों ने यहां पर कलेक्टरेट चौरा पर लोगों को पेपर बैंग्स वितरन किये और उन्होंने उनको संदेश दिया कि वो प्लास्टिक को बैंग करे और पेपर बैंग्स का इस्तमाल करे जिसे हम अपनी धरती मा की सुरक्षा कर सकते हैं कलेक्टरेट पर हम सब ने यहां पर एक व्रत दिया कि आज से हम अपनी धरती मा की सुरक्षा के लिए कदम उठाएंगे मैं डॉक्टर सिस्टर परल प्रिंसिपल सोफिया गर्ल्स कॉलेज अजमे धन्यवाद